अब जरा दर्शक समझिए, ये, ये, उसका वो वीडियो सुनवाना और इसे केजरी का ट्वीट दिखाना क्यों जरूरी था। ये जो बड़ा पढ़ा लिखा मुख्यमंत्री है मनीष जी, ये क्या कह रहा है कि कुछ कुछ व्यापारी GST नहीं देते हैं, कुछ मजबूरी बस नहीं देते, कुछ जानबूझकर नहीं देते हैं। ये खुद भी कह रहा है कि कुछ जानबूझ
जी।
कि कुछ कुछ जो है वो जानबूझकर नहीं देते हैं। अब जरा समझिए, ये ये खुद स्वीकार रहा है कि जानबूझकर GST की चोरी करते हैं और ये किन चोरों के पक्ष में खड़ा है इसका ये समझिए मनीष जी कि अभी तक जब से GST लागू हुआ है, अभी तक GST की तीन लाख करोड़ रुपए की चोरी पकड़ी जा चुकी है और तीन लाख करोड़ की चोरी पकड़ी गई है, उसमें से एक लाख करोड़ की वसूली हो चुकी है। <clears throat> तो सोचिए कि तीन लाख करोड़ तो पकड़े गए GST चोरी के, और ये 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 उन चोरों के समर्थन में खड़ा होकर कह रहा है कि इस कानून को वापस ले लो जो उसको मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट से जोड़ा जाएगा। अब इसका इसका जरा मंतव्य समझिए मनीष जी, ये चोरी क्यों, चोरों के पक्ष में कैसे रहते हैं, कैसे इनको कटमाल मिलता है और कांग्रेस क्यों इसी इसी की तरह पूरा वो समर्थन कर रही है इन चोरों का, GST टैक्स चोरों का। कि दर्शकों को एक आंकड़ा बताता हूं मनीष जी कि 2013-14 में टोटल टोटल इनडायरेक्ट टैक्स छह छह लाख तैतीस हजार करोड़ का आया था। और ये जान लीजिए कि तब GST नहीं हुआ करता था, वैट हुआ करता था और वैट इस इनडायरेक्ट टैक्स में शामिल था, उसको मिला के। और वैट तब समझिए कि तब जो पेट्रोल के ऊपर भी वैट लगता था, अब भी लेते हैं, लेकिन उसमें उसमें तो वो वैट की, वो पेट्रोल की भी कमाई शामिल थी और टोटल जमा हुआ था छह लाख तैतीस हजार करोड़।
बिल्कुल।
और मनीष जी इस साल GST का कलेक्शन जो आया है केवल वो अट्ठारह लाख दस हजार करोड़ आया, यानी जितना ये दो हजार तेरह चौदह में आ रहा है उससे तीन गुना ज्यादा, करीब करीब तीन गुना ज्यादा। ये टैक्स चोरी चोरी नहीं हो रहा था तो क्या हो रहा था? ये ये वो चोर हैं जिनको, जो चोरों पे कोई पकड़ा ना जाए, उन पे कोई सख्ती ना की जाए, तो उनके समर्थन में कितनी बेशर्मी और कितनी नंगई से ये पढ़ा लिखा मुख्यमंत्री आ गया। और उसकी, और उसको बताता हूँ मनीष जी, वो जो बहुत पढ़ी लिखी इसकी मंत्री है, अक्सर अंग्रेजी टीवी चैनलों पर आके बड़ी कॉन्वेंट्री उच्चारण में बोलती है कि वो कह रही गली मोहल्ले के व्यापारियों को परेशान किया जाएगा। ये पढ़ी लिखी मुख्यमंत्री है, ये जाहिलों से बदतर है, जाहिलों से बदतर है, अनपढ़ गंवारों से बदतर है। मनीष जी, GST का जो कानून है उसमें 40 लाख रुपए तक की सेल वाला तो व्यापारी आता ही नहीं कहीं GST के उसमें। वो, वो 40 लाख की तो उसकी सीमा है, उसके बाद GST का खेल शुरू होता है व्यापारियों के लिए। तो वो बड़े व्यापारियों के लिए, गली मोहल्ले में जो दुकान खोले बैठे हैं उनके लिए नहीं है GST.
और सबसे खास बात मनीष जी, ये दर्शक इसको समझें, ये GST चोरी नहीं है, ये चोरी हमारे आपके पैसे की है, हमारे आपके पैसे लूट की है, हमारे आपके पैसों की लूट, हमारे आपके पैसों की डकैती की है। GST जो है वो कहीं पेड़ पर नहीं लगता, कहीं कहीं कारखाने में GST का पैसा नहीं निकलता। ये GST का पैसा आप कुछ भी खरीदते हैं, माचिस भी खरीदते हैं तो उसमें भी देते हैं, बिस्कुट खरीदते हैं उसमें भी देते हैं, और बड़ा सामान कोई खरीदते हैं, कार खरीदते हैं तब भी आप GST देते हैं। उस पैसे को कुछ बी, बीच के दलाल बिचौलिए चुरा लेते हैं। GST के टैक्स हम इसलिए देते हैं कि, कि वो देश के विकास में लगेगा, हमारी सुविधाओं के लिए लगेगा, नागरिक सुविधाओं के लिए लगेगा। तो वो GST का जो पैसा है वो किसी का नहीं है, वो हम और आप सरकार को देते हैं। उस पैसे को जो लुटेरे लूट लेते हैं, जो डकैत उसकी डकैती डाल देते हैं, जो दलाल उसको खा जाते हैं, उनके पक्ष में केजरीवाल ये पढ़ा लिखा मुख्यमंत्री उनके पक्ष में है, और अनपढ़ मुख्य अनपढ़ प्रधानमंत्री वो कह रहा है कि जनता के दिए हुए पैसे की अगर लूट करोगे तो मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट लगेगा, सीधे जेल जाओगे। तो आप तय कर लीजिए कि पढ़ा लिखा मुख्यमंत्री बेहतर है कि ये अनपढ़ प्रधानमंत्री हमारा बेहतर है, जो हमारे पैसे के लिए कह रहा है कि जो चोरी करेंगे, जो लूट करेंगे, डकैती करेंगे, उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट लग के ईडी उनकी जाँच करेगी और वो जेल जाएँगे। तो ये आदमी, फर्क ये समझिए कि पढ़ा लिखा आदमी कितना खतरनाक है। और दूसरा तो वो जो दूसरे पढ़े लिखे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह का चेला है, उन्हीं का चमचा है वो पवन खेड़ा, वो खुलकर आ गया उसी लुटेरों चोरों के समर्थन में। वो इसलिए आ गया क्योंकि जब पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री था तो इस देश को कैसे लूटा जा रहा था, ये कल वाले वीडियो मैंने बताया था कि जो जिस कोयले से इस अनपढ़ प्रधानमंत्री ने 30 लाख करोड़ रुपए कमा के देश को दिए, उस कोयले को उस पढ़े लिखे प्रधानमंत्री ने जीरो पे लुटा दिया था। इस शून्य पे एक पैसा लिए बिना उसने हरामखोरों को, इस देश के लुटेरों को, भ्रष्टाचारियों को, दलालों को दान दे दिया था वो कोयला, जिस कोयले की रिकवरी के बाद उसी कोयले से इस अनपढ़ प्रधानमंत्री ने 30 लाख करोड़ कमा के दिए हैं। तो इस देश को अनपढ़ प्रधानमंत्री चाहिए, प्रधानमंत्री मोदी ऐसा ही अनपढ़ चाहिए, पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री मोदी ऐसा ना प्रधानमंत्री, वो मनमोहन सिंह ऐसा पढ़ा लिखा ना प्रधानमंत्री चाहिए, ना केजरीवाल ऐसा पढ़ा लिखा मुख्यमंत्री चाहिए, जिसके 8 साल के कार्यकाल में 4-5 मंत्री जेल जा चुके, दर्जन भर विधायक जेल जा चुके, और जिसके मंत्री जेल सिसोदिया और सत्येंद्र जैन को छोड़ दीजिए, जो इतने घिनौने घटिया घृणित हैं कि एक मजबूर औरत, एक गरीब औरत, मजदूर औरत जब राशन कार्ड बनाने गई तो क्या कुकर्म किया कि वो मंत्री जेल चला गया, और संदीप कुमार। और बताता हूं, ये जब बड़ा पढ़ा लिखा मुख्यमंत्री है, इसने पंजाब में एक ऐसे आदमी को मुख्यमंत्री बना दिया जिसको जर्मनी में धक्के मार के जहाज़ से इसलिए निकाल दिया गया, उतार दिया गया कि तू बहुत ज़्यादा शराब पिए, शराबी है, लतिहड़ किस्म का शराबी है। उस मुख्यमंत्री उस ऐसा मुख्यमंत्री इस पढ़े लिखे आदमी ने पंजाब को दे दिया जो इस, इस इतना गिरा हुआ घटिया किस्म का शराबी है जो जर्मनी में जाके उसने देश की नाक कटाई पंजाब की नाक कटाई और पूरे भारत की नाक कटा दी उसने कि ये ऐसा लतिहड़ आदमी वहाँ मुख्यमंत्री है पंजाब ऐसी स्टेट का। तो ये पढ़ा लिखा आदमी बहुत खतरनाक है। पढ़ा लिखा आदमी इस देश के लिए घातक है दिल्ली के लिए घातक है और ये देश के लिए कैसे घातक है मनमोहन सिंह ने दिखाया था और दिल्ली के लिए कैसे घातक है ये ये केजरीवाल लगातार दिखा रहा है कि किस तरह इसने कोरोना में इस पढ़े लिखे मुख्यमंत्री ने दिल्ली में लाशों का अंबार लगा दिया और आठ साल के अपने शासन के बाद आज भी ये दिल्ली को सीवर का पानी पिलवा रहा है, जमुना का पानी सीवर से ज़्यादा बदतर है और आठ साल में ये नहीं कर पाया, जो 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 जमुना दिल्ली में केवल बीस किलोमीटर है और उस अनपढ़ प्रधानमंत्री ने इस इस इस, इस पढ़े लिखे को बता दूँ कि उस अनपढ़ प्रधानमंत्री ने ढाई हज़ार किलोमीटर लंबी गंगा साफ़ कर दी। तो ये अनपढ़ इस देश को बहुत रास आ रहा है। ये पढ़ा लिखा कड़ा हुआ ये मुख्यमंत्री नहीं रहा सारा और वो पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री। ये समझिए कि इस देश के लिए पढ़ा लिखा होना बड़ा घातक है। वो अनपढ़ ही हमको चाहिए।
और मैं बता दूँ कि सतीश जी जो कह रहे हैं वो एक उस, उस सटायर भाषा में कह रहे हैं, भारत के प्रधानमंत्री जिसको ये चिरकुट चौथी पास कहता है वो पोस्ट ग्रेजुएट हैं, वो कॉलेज नहीं गए हैं, उन्होंने खुद इस बात को कहा है और दिल्ली विश्वविद्यालय से कॉरेस्पॉन्डेंट से उन्होंने पीजी किया हुआ है। तो जो लोग कह रहे हैं कि कृपया प्रधानमंत्री को सतीश जी अनपढ़ नहीं कहें, तो ये सटायर मार रहे थे सतीश जी।
अरे!
इनको समझना पड़ेगा कि चिरकुटों को कि ये जो ये जो एक षड्यंत्र रच रहा है, ये जो अपमानजनक चीजें कर रहा है, उसके मायने क्या है। जी
हाँ नहीं नहीं अब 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 मनीष जी बता दूँ कि वो उस अनपढ़ प्रधानमंत्री के सामने इनकी हैसियत उतनी ही है इनको मैं उस अनपढ़ प्रधानमंत्री के जूते के फीतों के बराबर भी नहीं मानता हूँ।
नहीं मान।
वो प्रधान वो प्रधानमंत्री तो बड़ी दूर की बात है, वो अपने पैरों में जो जूते पहन के फीते बांधता है, इनकी औकात उससे भी बदतर है, ये उससे भी तुलना करने योग्य नहीं है। ये पढ़ा लिखा मुख्यमंत्री और वो जो पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री था, क्योंकि वो चोर, लुटेरों, डकैतों, उनके संरक्षक हैं, उनके साथी हैं, उनके सहयोगी हैं और उनके लिए नंगे होके नाचते हैं।
और इसीलिए जो इसने फिर से एक दंगा फसाद कराने का षड्यंत्र इन लोगों ने किया कि व्यापारियों को प्रवोक कर दिया जाए, क्योंकि इन्हें मन लगता है कि मोदी के सपोर्ट में खुल करके व्यापारी, और ये GST का मुद्दा, ये सब सब ये सब इनके घिसे पीटे मुद्दे हैं जो पहले ही फेल हो चुके हुए हैं। और ये उस प्रधानमंत्री की बात कर रहे हैं जिसका पूरी दुनिया में डंका बज रहा है, जिसके सामने जिसके सामने में एक राष्ट्र पैरेलल का जो व्यक्ति है, किसी पपुआ न्यू गिनी के प्राइम मिनिस्टर दुनिया के मंच पे आप चाहे अमेरिका के राष्ट्रपति हो या भूटान के हो या पाकिस्तान के हो, आपका पद बराबर होता है और सेम बराबर पद पे व्यक्ति ने क्या किया वो दुनिया ने देखा है।
नहीं नहीं मनीष जी हाँ।
और जरा सा जरा सा इन चिरकुटों को जरा एक तरह सुना दें जरा कि किस तरह से जो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी जो चीजें कही थी उसको लोगों को सुनना चाहिए कि भारत से उम्मीद क्या है इसी प्रधानमंत्री को।
भारत में जैसी बीमारी पहुंचेगी, भारत पूरे विश्व के लिए बोझ बन जाएगा, ऐसा दुनिया सोचने लगी। लेकिन हमें भारत को आश्वस्त करना बहुत जरूरी था और इसलिए हमने भारतीयों पर विश्वास करते हुए, भारत के सामर्थ्य पर विश्वास करते हुए, इस संकट में हमें कोई मदद मिले या न मिले, हमें अपने पैरों पर खड़े होना है, वो एक अप्रोच लिया।
इस प्रधानमंत्री ने देश को अपने पैरों पे खड़ा किया, इसमें तो कोई दो मत नहीं है कि क्या ट्रेमेंडस बदलाव आया है। हम और आप समझते हैं ये पूरा इस षड्यंत्र के पीछे का खेल था सर। जी।
नहीं मनीष जी, प्रधानमंत्री ने देश को पैरों पर नहीं खड़ा किया, इतनी तेज, इतना तेज दौड़ना सिखाया है कि अ, अ, कल ही हम लोगों ने बात की थी कि अमेरिका से आ रहा है कि आ, आने वाले कुछ दशक के बाद भारत अमेरिका को पीछे छोड़ देगा, इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था भारत की होने जा रही है। और ये मैंने कहा था कि ढूंढ लीजिए 16, 17, 18, 19 अलग अलग संस्थाओं की अलग अलग रिपोर्ट है। तो इस, इस प्रधानमंत्री ने देश को पैरों पर नहीं खड़ा किया, इसको अपने दौड़ना सिखाया है और बहुत तेज दौड़ना सिखाया कि दुनिया में सबसे नंबर एक आज भी अर्थव्यवस्था की हमारी गति सबसे तेज है, तो कोई तुलना ही नहीं हो सकती। मैंने कहा ना कि उस ये जिसको अनपढ़ कहते हैं, उस अनपढ़ प्रधानमंत्री के जूते के फीतों के बराबर भी इनकी औकात नहीं है। और ये अपना भड़ास निकालता है। इन्होंने दिया क्या है, मैंने एक बार दो तीन उदाहरण दिए मनीष जी, ये 20 किलोमीटर की यमुना आज तक साफ नहीं कर पाया और वो सीवर से गंदा पानी, जहरीला पानी ये दिल्ली को पिला रहा है। और उस अनपढ़ प्रधानमंत्री ने, जिसको ये अनपढ़ कहता है, उसने ढाई हजार किलोमीटर की गंगा साफ करके दिखाई है। तो कोई तुलना हो सकती है इनसे? ये क्या कहूँ इनके लिए, वो शब्द हम लोग बोल नहीं सकते।